Friends, welcome to our new video of Adani Green. तो फ्रेंड्स, Adani Green के शेयरों में लास्ट थ्री सेशन से हमें जो है कंटिन्यूसली फाइव परसेंट का अपर सर्किट देखने को मिल रहा है, जहां पे शेयर ने 439 एंड 38 रुपीज़ का लो बनाया था। उसके बाद शार्प यू टर्न यानी bounce back हमें Adani Green के शेयर में देखने को मिल रहा है, बाकी अदानी शेयर्स में भी देखने को मिल रहा है। लेकिन Adani Green के बारे में क्या ऐसा अपडेट है जो हमें जानना ज़रूरी है, जिसके पीछे अच्छी खासी तेज़ी है। तो फ्रेंड्स, ये सारे अपडेट्स आपको हमारे चैनल के थ्रू अदानी ग्रीन्स हो या दूसरे ट्रेंडिंग शेयर्स हो उनके बारे में मिलते रहेंगे। उसके लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऑन टाइम सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहे और एक अच्छा खासा रैली में आप अच्छा खासा मुनाफा कमाते रहे। तो फ्रेंड्स, अदानी के शेयरों में कभी ना कभी bounce back आएगा, ये मैंने क्लियरली बोला था। और फ्रेंड्स, और एक इंपॉर्टेंट की फैक्टर मैं यहाँ पे बोल देना चाहता हूँ, अगर आने वाले समय में इंडिया के जो इलेक्शंस है 2024 तक क्लोज हो जाएंगे, अगर उन इलेक्शंस में कहीं ना कहीं अगर मोदी फिर से चुन के आते हैं as a PM of India, तो अदानी के शेयर्स को मैं बोल रहा हूँ जो पिछले टाइम के इनके हाईएस्ट थे उसके आसपास जल्द से जल्द ये शेयर्स जो है पहुंच जाएंगे। तो उसके पीछे मल्टीपल रीजंस है, बिजनेस की वजह से भी मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि बिजनेस और कॉन्ट्रैक्ट जो है गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी एग्रेसिवली Adani ग्रुप को मिले थे, उसके जो भी रीजंस हो, बट यहाँ पे अपोजिशन ने जो है काफ़ी ज़्यादा क्लेम करा था अदानी और मोदी गवर्नमेंट को लेके। तो इसका मतलब अगर मोदी गवर्नमेंट फिर से आती है तो कहीं ना कहीं Adani ग्रुप के शेयरों में एक पॉजिटिव सेंटिमेंट हमें आता हुआ दिखेगा। और उसका जो है फ्रेंड्स बिजनेस पर्सपेक्टिव से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन एक सेंटिमेंट अभी बन चुका है Adani ग्रुप और बीजेपी का अक्रॉस वर्ल्ड। तो जहां भी इन दोनों का कॉम्बिनेशन फिर से हमें देखने को मिलेगा, पूरे वर्ल्ड के लोग या फिर जो भी बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है वो भी अट्रैक्ट हो जाएंगे अदानी के बिजनेसेस की तरफ। तो रिसेंटली हमने देखा है कि किस तरीके से अदानी एंटरप्राइज को एक गवर्नमेंट का जो काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है माइनिंग का वो मिला है, और वो रिसेंटली मिला है। तो इसी वजह से मैं यहाँ पे मेरा एक थॉट बनता है कि अगर बीजेपी का गवर्नमेंट फिर से आता है, यानी इन शॉर्ट पीएम मोदी अगर फिर से बनते हैं पीएम, तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा जो है पॉजिटिव सेंटिमेंट अदानी के शेयरों में फिर से देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, जल्दी से आते हैं Adani Green के ऊपर क्या इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ पे आप देख सकते हो। डेप्ट fully secured, S and P affirms Adani Green's rating at BB positive. तो एस एंड पी ग्लोबल जो है फ्रेंड्स, इस फर्म ने जो है रेटिंग एजेंसी है जिसने रेटिंग जो है ऑन होल्ड रखी थी पर्टिकुलरली Adani ग्रुप के शेयरों की, अदानी ग्रीन्स की। और वो रेटिंग क्या थी यहाँ पे आप देख सकते हो, Adani Green Energy Limited under criteria observation. तो ऑब्जर्वेशन के इसके ऊपर इसको रखा था, लेकिन लास्ट फ्राइडे को जो है इन्होंने ऑब्जर्वेशन के बाद और हिडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद उन्होंने एनालिसिस किया और उसके बेसिस पे अभी वो सोच रहे हैं कि, सोच नहीं रहे, उन्होंने रिपोर्ट भी जारी कर दी है कि डेप्ट फुल्ली सिक्योर्ड, जो डेट है अदानी ग्रीन्स का वो फुल्ली सिक्योर्ड है अभी। तो यहाँ पे जो रेटिंग है उन्होंने बी बी पॉजिटिव कर दी है अदानी ग्रीन्स की, तो उसकी वजह से हमें कंटिन्यूसली तेज़ी भी देखने को मिल रही है। अपार्ट फ्रॉम दैट बहुत से दूसरे अपडेट है जो मैं टाइम टू टाइम आपके साथ जो है शेयर करते रहूँगा अदानी ग्रुप के बारे में। फिलहाल के लिए जो रैली है उससे क्या इंपैक्ट हुआ है, Adani group stock rally added thirty thousand crore to mid cap, यानी जो मिड कैप का जो वैल्यूएशन है वो थर्टी करोड़, थर्टी थाउजेंड करोड़ से बढ़ चुका है अदानी ग्रुप के स्टॉक्स की वजह से। Adani group to repay dollar seven ninety million share backed loans says report. तो रिपोर्ट्स के हिसाब से जो है डॉलर सेवन नाइन्टी मिलियन का जो शेयर बैक्ड लोन्स है उसको रिपे करने वाला है अदानी ग्रुप। तो ये भी पॉजिटिव सेंटिमेंट्स लाने वाला न्यूज़ था। और apart from that Adani enterprise, Adani green, Adani power और अदानी ग्रुप के shares are making a comeback, here is why. तो इसके पीछे का रीज़न जो है फ्रेंड्स वो है प्रीपे। अदानी ग्रुप प्रीपे करने वाला है सारे जो उनके डेट्स हैं उनको धीरे धीरे इक्विटी के तौर पे, या जितने भी मैंने अपडेट्स अभी आप लोगों को बताए, तो अगर अदानी ग्रुप उनके जो डेट है उनको प्रीपे करने का प्लान लाता है और वो एक्टिविटी स्टार्ट करता है तो डेफिनेटली इन शेयरों में तेज़ी आएगी। मैंने पिछले भी मेरे वीडियोस में ये बात काफ़ी क्लियरली बोली थी फ्रेंड्स। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स Adani Green के बारे में। Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe our channel.